नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, India के सेंट्रल एशिया की कंट्रीज जैसे कि Uzbekistan, तजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, इनके साथ में बहुत ही अच्छे रिलेशन है और उनमें से एक बड़ी कंट्री है Uzbekistan और इसके साथ हमारी आर्मी की जॉइंट ड्रिल होती रहती हैं और अभी ऐसी एक और एक्सरसाइज होने वाली है काउंटर टेरर ऑपरेशंस को लेके। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, India और Uzbekistan की आर्मीज 9 मार्च से 21 मार्च तक जो बेटिया जो कि रानीखेत के नज़दीक है उत्तराखंड में, वहाँ जॉइंट एक्सरसाइज करेंगी। इसके अंदर काउंटर टेरर ऑपरेशंस को हैंडल करने के लिए एक्सरसाइज की जाएगी और Kashmir के अंदर जिस तरह से हमारी आर्मी टेररिस्ट को मुकाबला करती है या उनके सामने आती है, उसी चीज़ को रिक्रिएट किया जाएगा। और दोस्तों, इस एक्सरसाइज का नाम है डस्टलिक, जो कि इसका सेकंड एडिशन है, यानी दूसरी बार हो रही है और इसका मेन लक्ष्य होगा काउंटर टेरर ऑपरेशन, जैसे माउंटेनियस एरिया के अंदर होते हैं, अर्बन सिनेरियो के अंदर होते हैं। और आर्मी ने बताया है कि इसके अंदर बिल्कुल ही ऑपरेशन का सीन ऐसा किया जाएगा जैसा Kashmir में एक्चुअल में होता है। और इस एक्सरसाइज के अगर की एलिमेंट की बात करें तो इसके अंदर इंटेलिजेंस बेस्ड सर्जिकल ऑपरेशन शामिल होंगे। स्पेशल फोर्सेस की क्या टेक्निक है उसको देखा जाएगा, सर्विलियंस कैसे करते हैं हाईटेक कमांड पोस्ट से, और इसके अलावा स्लिथरिंग ऑपरेशन होंगे जो हेलीकॉप्टर से अंजाम दिए जाते हैं। स्पेशली कोलेटरल डैमेज कैसे कम हो, यानी टेररिस्टों को जैसे इंडियन आर्मी शूट करती है स्पेशली रेजिडेंशियल एरिया के अंदर, तो उसके अंदर साधारण इंसान को कोई चोट न पहुंचे, इसके ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा और उसी की ट्रेनिंग दी जाएगी। और बताया जा रहा है कि Uzbekistan आर्मी India के अंदर पहुंच चुकी है और इंडियन आर्मी की तरफ से तेरह कुमायून, जो कि दोस्तों रेजांगला बटालियन के नाम से जानी जाती है, हिस्सा लेगी। और इसके बारे में आप जानते हैं उन्नीस सौ बासठ के जो रेजांगला के अंदर बैटल हुआ था उसमें किस तरह से इन्होंने अपनी बहादुरी दिखाई थी। तो दोस्तों, इस तरह से Uzbekistan के साथ में इस तरह की मिलिट्री डिप्लोमेसी करके India अपने मिलिट्री रिलेशन भी बढ़ा रहा है, उसके साथ में अफगानिस्तान के थ्रू कनेक्टिविटी भी बढ़ा रहा है और साथ ही दोस्तों पाकिस्तान को काउंटर करने के लिए और चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को काउंटर करने के लिए ये देश हमारा बहुत ही सहयोगी हो सकता है। धन्यवाद, जय हिंद।